नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ भारतीय मंदिर शिल्प कला के कलात्मक पहलू, चैप्टर नंबर एट, class 11th के लिए सेकेंड टर्म में आने वाली उनकी फर्स्ट यूनिट। इस चैप्टर को शुरू करने से पहले फ्रेंड्स हम देख लेंगे कि भारत में कौन सी शिल्प कलाओं को एक विशेष महत्व दिया गया है। तो ये हमारा पूरा इंडिया का मैप है जिसके अंदर Dal lake Srinagar, Raghunath temple Jammu, Harappa, Mohenjodaro, Humayun tomb, parliament house, Qutub Minar, Taj Mahal, Hawa Mahal Jaipur, Fatehpur Sikri, इसी तरह से और काफ़ी सारे और जो हमारे मंदिर इन्होंने दिए हुए हैं तो Mahabodhi temple Bodh Gaya, terracotta temple Kolkata, Sanchi Stupa Madhya Pradesh, Bhimbetka, Khajuraho Madhya Pradesh, Modhera का सूर्य मंदिर गुजरात, जिससे कि आप झांझर वादक पढ़ेंगे, सन टेम्पल कोणार्क, एलोरा, अजंता महाराष्ट्र, ये सारी चीज़ों को यहाँ पर दिखाया हुआ है। और बिल्कुल लास्ट में आ जाते हैं हम मदुरई और तिरुवनंतपुरम में और विवेकानंद रॉक कन्याकुमारी में। इस तरह से बहुत सारी और भी यूनिक शिल्पकला हमारे देश में देखने मिलती है, जिसकी बारे में हम इस चैप्टर में जानेंगे कि उनकी विशेषता क्या-क्या है। तो बात कर लेते हैं भारतीय मंदिर शिल्पकला की। तो अगर हम यहाँ पर इस मंदिर को देख रहे हैं, ये कंदरिया महादेव मंदिर है खजुराहो में, खजुराहो मध्य प्रदेश में स्थित है। यहाँ पर लगभग पचासी मंदिर हमको मिले थे, जिसमें से आज की डेट में अट्ठाईस तीस मंदिर सुरक्षित है। तो आ, मंदिर में सबसे पहले क्या होता है कि एक चबूतरा होता है, जिसको हम अधिष्ठान भी बोल देते हैं। जो चबूतरा 25 फुट से लेकर के 100-100 फुट तक भी होता है और उसके ऊपर होती है जगती। जगती और चबूतरे के बीच में जो पैदल चलने के लिए जगह छोड़ी जाती है, जिसे हम कहते हैं कि चलो परिक्रमा कर लेते हैं, तो वो कहलाता है प्रदक्षिणा पथ। तो चबूतरे के ऊपर और मंदिर के चारों तरफ परिक्रमा लगाने के लिए जिस स्थान को छोड़ा जाता है वो प्रदक्षिणा पथ कहलाता है। एक होता है अर्ध मंडप। अर्ध मंडप होता है जैसे मंदिर में अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग मूर्तियाँ या देवता को बैठाया गया होता है, तो उसके ऊपर अर्ध मंडप, मंडप और महामंडप लगाया जाता है। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है गर्भगृह। गर्भगृह होता है जहाँ पर मंदिर में मूल देवता, यानी कि जो मंदिर जिस देवता को समर्पित है उस देवता की मूर्ति को जिस जगह पर स्थापित किया जाता है उसको गर्भगृह बोला जाता है। अगर कोई शिव का मंदिर है और वहाँ पर शिवलिंग स्थापित किया गया है मुख्य शिवलिंग स्थापित किया गया है तो वो गर्भगृह में स्थापित किया जाएगा। गर्भगृह के ऊपर जो मंडप की तरह बना होता है उसको बोलते हैं शिखर। बाकी जो दूसरे ग्रह के ऊपर बनाए होते हैं उसको मंडप, अर्धमंडप, महामंडप बोला जाता है। लेकिन जो गर्भगृह के ऊपर बनाया जाता है उसको हम शिखर बोलते हैं। और शिखर के ऊपर एक जगती या फिर अमलका जिसको बोलते हैं स्थापित की जाती है, जो कि मुख्यतः गोल आकार की होती है। उस गोल आकार की चौकी या अमलका के ऊपर कलश स्थापित किया जाता है, जो कि हिंदू मंदिरों की परंपरा में है। और कलश के ऊपर एक झंडा हम लोग लगाते हैं। तो ये होती है मंदिर की स्थापत्य कला। लगभग सभी मंदिरों की स्थापत्य कला इसी के जैसी होती है, बस थोड़ा सा अंतर हो जाता है उसका इसको देखते हुए कि वो कहाँ बना हुआ है। इनकी इन संरचनाओं को, मंदिर की इन संरचनाओं को जानने के लिए इनको निम्न तरीके से डिवाइड हम लोगों ने किया हुआ है, जैसे नागरा अथवा मंदिर स्थापत्य की उत्तर भारतीय शैली। मतलब उत्तर भारत में जो मंदिर बने हुए हैं वो नागर शैली में बने हुए हैं। नागर शैली होती है जिसके अंदर जो हमारा चबूतरा होता है वो चौकोर होता है। चबूतरा मतलब वही वाला जिसके ऊपर प्रदक्षिणा पथ, जगती के ऊपर जो प्रदक्षिणा पथ बना होता है। दूसरा आ जाता है मंदिर भारतीय भा, मध्य भारतीय मंदिर शैली। तीसरा आ जाता है आपका पश्चिम भारतीय मंदिर शैली। चौथा पूर्वीय भारतीय मंदिर शैली और लास्ट है आपका द्रविड़ अथवा दक्षिण भारतीय मंदिर शैली। जगह जगह पे मतलब पूर्व, पश्चिम, दक्षिण और मध्य में बने हुए मंदिरों को अलग-अलग तरीके से इन्होंने बांट दिया है और इन मंदिरों में सबकी विशेषताएं अलग-अलग हैं। जो आपको यहाँ पर एक स्केच बना हुआ दिख रहा है ये द्रविड़ शैली का मंदिर है। द्रविड़ शैली मतलब दक्षिण भारतीय शैली का मंदिर है और दक्षिण भारतीय शैली के मंदिरों में जो गति और प्रदक्षिणा पथ वाला एरिया, मंडप, महामंडप वाला, उसको पूरा ही विमान बोल दिया गया है। तो सबसे पहले गर्भगृह, गर्भगृह के ऊपर विमान, विमान के ऊपर शिखर और गर्भगृह से नीचे होता है क्या? चबूतरा, जगती और प्रदक्षिणा पथ। और इसके अलावा मंडप, गोपुरम जो आपको दिख रहा है ये यहाँ की प्रमुख विशेषता है। दक्षिण भारत के अलावा कहीं पर भी गोपुरम नहीं बने हैं, गोपुरम दक्षिण भारत में बने हैं। ये है आपका आ, मतलब मंदिर वास्तुशिल्प कैसा है। इसके अलावा इन आ, मंदिरों में क्या होता है कि मूर्तियां बनाई गई होती हैं। मूर्तियां ये इसके दो कारण थे बनाने के। पहले तो जो कारीगर थे, मूर्तिकार थे, उनको एक तरह से रोजगार प्रदान करना।
वो मंदिरों पर इस तरह से मूर्तियाँ उकेरते थे या कलाकृतियों का निर्माण करते थे जिससे कि उनको रोजगार प्राप्त होता था। और सेकंड है कि धर्म का प्रचार और प्रसार करना और ईश्वर के प्रति लोगों को जागरूक करना। तो ये इसके दो कारण थे और ये परंपरा एक के बाद एक दूसरे शैली में या दूसरे पीढ़ी में स्थानांतरित होती आ रही है। और ये आज भी अगर किसी मंदिर का निर्माण किया जाता है तो वहाँ पर भी इस तरह से मूर्तिकला को महत्व दिया जाता है, जिससे कि दोनों उद्देश्यों की पूर्ति हो जाती है। रोजगार भी क्रिएट होता है और आ, सुंदर लगता ही है और प्रचार प्रसार भी होता है। तो अब जो आपके सिलेबस में है जिनको हम पढ़ेंगे, मंदिरों की मूर्ति कला का अध्ययन। हम उन कुछ सेलेक्टेड मंदिर में से कुछ सेलेक्टेड मूर्ति शिल्प आपको दिए गए हैं जो आपके सिलेबस में है। तो पहला है गंगा का अवतरण। ये जो आप चित्र देख रहे हो ये गंगा का अवतरण मूर्ति शिल्प का है और ये पल्लव काल का मूर्ति शिल्प है जो महाबलीपुरम के मंदिरों में बना है। महाबलीपुरम तमिलनाडु में है, भारत में। इनको हम रथ मंदिर भी बोल देते हैं और इनको किसने बनाया है उसके बारे में हमें जानकारी नहीं मिलती, लेकिन ये ग्रेनाइट चट्टान पर बनाए गए हैं। ग्रेनाइट यानी कि काले रंग की चट्टान पर बनाए गए हैं और सातवीं शताब्दी के आसपास माना गया है इसका समय। अगर हम इस मूर्ति शिल्प को ध्यान से देखते हैं तो हमको लगता है कि हाथियों ने उठा रखा है इन सभी को, मतलब एक प्राणी जगत को हाथियों की पीठ पर उठा रखा है या ये मंदिर हाथियों की पीठ के ऊपर बना हुआ है, ऐसा हमें लगता है। इसके साथ ही साथ जो ये दो भागों में बटा हमें दिख रहा है, बीच के अंदर अगर हम इसको ऐसे देखते हैं तो बीच में हमें नागराज और उसका परिवार, नागराज, नागरानी और उसका परिवार हमको यहाँ पर नजर आ रहा है। साथ ही साथ एक दाढ़ी वाला व्यक्ति है जो प्रार्थना करता हुआ हमें नजर, दाढ़ी वाले व्यक्ति को यहाँ पर पे दिखाया गया है जिसकी पहचान भगीरथ के रूप में की गई है, जिनको एक पैर पर खड़े अपने दोनों हाथ को ऊपर की ओर फैलाए भगवान शिव से प्रार्थना करते हुए दिखाया गया है ताकि वे अपनी जटाओं से गंगा की एक धारा को मानव कल्याण हेतु पृथ्वी पर बहने दें। दो जीवंत आकार के हाथियों को उनके बच्चों के साथ उकेरा गया है। अपने पिछले दो पैरों पर खड़ी हुई एक बिल्ली के अलावा एक हिरन, शेर, बत्तख भी शिला पर उकेरे गए हैं। इस चट्टान की लंबाई लगभग 30 मीटर, ऊंचाई 15 मीटर है और इसको पल्लव शासक महेंद्र वर्मन प्रथम तथा उसके पुत्र मामला के शासनकाल में उत्कीर्ण किया गया है। और इस मूर्ति शिल्प को कुछ लोग अर्जुन का तप नाम से भी जानते हैं।
तो दोस्तों मैं थोड़ा सा इसके बारे में आपको बताऊंगी। तो ये गंगा का अवतरण वही वाली कथा है जिसके अंदर महाराज भगीरथ प्रार्थना करते हैं भगवान शिव से कि वो गंगा को अपने जटाओं में धारण कर लें और उसकी एक शाखा को खोल दें जिससे कि उसके पूर्वजों को मोक्ष मिले। हिंदू धर्म में ये माना जाता है कि अगर हम अपने पूर्वजों की अस्थियों को गंगा में बहा देते हैं तो उससे उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो इस कारण से इस पूरी की पूरी घटना को यहाँ पर इस मूर्ति शिल्प में दिखाया गया है। इसके बाद हमारा ये देखिए, ये यहाँ पे दाढ़ी वाला युवक जो आपको अलग से दिखाया गया है, ये है जो एक पैर पे खड़े हैं और प्रार्थना कर रहे हैं। इनको महाराज भगीरथ के तौर पे यहाँ पे परिचय इनका कराया गया है। सेकंड सेकंड मूर्ति शिल्प है आपका त्रिमूर्ति महेश मूर्ति गुफा संख्या एक। रावण कैलाश पर्वत हिलाते हुए बेटा आपके आप सिलेबस में नहीं है, 2021-22 में जो सिलेबस है उसमें उस मूर्ति शिल्प को हटा दिया गया है। तो त्रिमूर्ति आपके सिलेबस में है। अगर हम त्रिमूर्ति को यहाँ पर देखें तो ये है एक त्रिमूर्ति जो हमें एलिफेंटा से मिली है। इसके अंदर हमें एक मूर्ति शिल्प के तीन फेस देखे हैं और ये मतलब उसका आवक्ष मूर्ति शिल्प है। आवक्ष मूर्ति शिल्प वो होता है जो कंधों तक या सीने तक बना होता है। तो एलिफेंटा महाराष्ट्र से मिली है, चट्टान काट करके बनाई गई मूर्ति शिल्प है। नौवीं शताब्दी इसका समय है। किस कलाकार ने बनाई है उसके बारे में जानकारी प्राप्त नहीं होती। इस मूर्ति शिल्प को त्रिमूर्ति या महेश मूर्ति के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम इस मूर्ति को ध्यान से देखें तो इसके अंदर तीन चेहरे हैं, जिसके अंदर सामने वाला जो चेहरा है वो काफ़ी सौम्य और ध्यान मुद्रा में है, और जो इस मूर्ति के दाईं तरफ वाला चेहरा है जिसके अंदर मूछ बनी हुई है उसको भैरव के रूप में, मतलब रुद्र के रूप में दिखाया गया है। भगवान शिव का रुद्र रूप उसको बताया गया है। और जो इसके बाएं तरफ वाला फेस है वो भगवान विष्णु, भगवान ब्रह्मा जी का बताया गया है। तो इस कारण इसको भगवान महेश, विष्णु और ब्रह्मा जी के तीनों मुख दिखाते हुए इसको त्रिमूर्ति की संज्ञा दी गई है। लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि जो बाईं तरफ वाला मुख है, जो सौम्य है, वो माँ पार्वती का मुख है और सामने भगवान विष्णु और रौद्र रूप में जिसे दिखाया गया है वो भगवान शिव हैं। कुछ लोगों का ऐसा मानना है।
तो अगर हम इस मूर्ति को और देख लेते हैं तो जो इस मूर्ति की जो प्रमुख विशेषता या निजी विशेषता या जो सिर्फ इस मूर्ति में पाई गई है तो वो है इस मूर्ति शिल्प में बना हुआ नीचे वाला होठ। इस मूर्ति शिल्प में जो नीचे होठ बना हुआ है वो थोड़ा सा मोटा और नीचे की तरफ लटका हुआ बनाया गया है, जो कि इस मूर्ति की सुंदरता में और बढ़ोतरी करता नजर आता है। ये इस मूर्ति की निजी विशेषता है। आशा करती हूँ दोस्तों आपको ये दोनों मूर्ति शिल्प जो हमने पढ़े हैं, गंगा का अवतरण जिसको हम अर्जुन का तप नाम से जानते हैं और दूसरा त्रिमूर्ति महेश मूर्ति, अच्छे से समझ आया होगा। क्योंकि चैप्टर बहुत लंबा है, एक वीडियो में इसको ख़त्म कर पाना थोड़ा मुश्किल है, तो इसकी नेक्स्ट वीडियो लेकर आएंगे हम, जिसके अंदर हम बाकी के मूर्ति शिल्प कवर कराएंगे। दोस्तों मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।